नमस्कार, आज हम बात करेंगे Kitchen के बारे में। Kitchen क्या है? Kitchen किसी भी घर का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। Kitchen घर में रहने वाले सदस्यों को पोषण व ताकत देती है। Kitchen एक फायर एक्टिविटी है जिसमें Burner, Induction, Microwave की लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। MahaVastu के अनुसार Kitchen की लोकेशन आपके फ्लेवर और टेस्ट भी डिसाइड करती है। MahaVastu के 16 जोन में किस जोन में Kitchen होने से क्या प्रभाव आता है, आइए देख लेते हैं। अगर आपकी Kitchen North East में है तो आपको ब्रेन रिलेटेड समस्या आ सकती है। यहाँ पे बना हुआ खाना टेस्टलेस होता है, इसलिए यहाँ पे Kitchen हम स्ट्रिक्टली नो कहते हैं। अगला जोन है East North East का। अगर आपकी Kitchen East North East में होगी तो आप डेस्परेट हो जाएंगे फन और एंजॉयमेंट के लिए। आपके जीवन में जितना ही फन और एंजॉयमेंट हो उससे ज़्यादा की इच्छा रखेंगे। East पे बात कर लेते हैं। अगर Kitchen East में होगी तो एवरेज रिजल्ट आएंगे सोशल कनेक्टिविटी के। रिलीजियस प्लेसेस में East की Kitchen अच्छी मानी जाती है। यहाँ पे East में बना हुआ खाने में जो नेचुरल फ्लेवर्स होते हैं वह एनहांस होकर आते हैं। ईएससी में अगर Kitchen होगा तो फैमिली मेंबर में आपस में मनमुटाव रहेगा, क्लैशेस रहेंगे। आपके घर में किसी मेल मेंबर को अगर हाइपरटेंशन या डायबिटीज़ की समस्या है तो चेक कर लीजिए क्या आपके यहाँ ईएससी में Kitchen तो नहीं है, क्या वो कारक तो नहीं है उनकी डायबिटीज़ या हाइपरटेंशन का। अगला जोन है South East का, जो कि फायर तत्व का जोन है, अग्नि का जोन है। यहाँ पर Kitchen ओके है। अगर आपकी Kitchen South East में होगी तो आपका कैश इनफ्लो बढ़ेगा, आपका जो रुका हुआ पैसा है वो रिकवर हो जाएगा, ब्लॉक्ड मनी आपके रिकवर हो जाएगी। परंतु South East की Kitchen अग्रेशन बढ़ाती है, यहाँ पे बना हुआ खाना स्पाइसी होगा। अगला जोन है South South East. यह जोन है पावर एंड कॉन्फिडेंस का। आपका खाना, हमने जैसे शुरू में बात की, Kitchen क्या करती है, ताकत देती है, ये ताकत का ही जोन है, तो ये आइडियल जोन है Kitchen के लिए। यहाँ पे बना हुआ खाना आपको ताकत भी देगा और कॉन्फिडेंस भी देगा। अब बात कर लेते हैं South की। अगर आपकी Kitchen South में है तो आपको वो नेम एंड फेम देती है, आप एक रिलैक्स्ड लाइफ बिताते हैं। South की Kitchen में बना हुआ खाना स्पाइसी ज़रूर होगा परंतु इजीली डाइजेस्टेबल होगा।
अगर आपकी Kitchen South South West में है तो पिता और पुत्र की आपस में नहीं बनेगी, उन दोनों में मन मुटाव रहेगा, उनमें मतभेद रहेगा। और यहाँ की Kitchen आपके एक्सपेंडिचर्स भी बढ़ाती है और सेहत पे भी असर डालती है। अगला जोन है South West का जोन, जो है रिलेशनशिप का जोन। यहाँ पे अगर आपकी Kitchen होगी तो रिश्तों में खटास आ जाती है, फैमिली मेम्बर्स में आपस में मधुर संबंध नहीं रहते और आप जो अपनी स्किल्स हैं उनका प्रॉपर यूज़ भी नहीं कर पाते, जिसके कारण करियर में इंस्टेबिलिटी आ जाती है। South West में Kitchen में होने से बच्चों की शादियां भी डिले हो जाती हैं। West South West में अगर Kitchen होगी तो बच्चे जितना ही पढ़ लें उनके अच्छे मार्क्स नहीं आ पाएंगे, वो अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। West की Kitchen बहुत अच्छी होती है, प्राप्तियां बढ़ाती है, परंतु MahaVastu की रेमेडी के साथ। West की Kitchen में खाना बहुत डिलीशियस, टेस्टी बनता है। वहाँ का खाना आपका बार-बार खाने का मन करेगा, इसलिए West की Kitchen रेस्टोरेंट के लिए आइडियल लोकेशन है। West North West की Kitchen होगी तो वाइफ हमेशा कंप्लेंट करती रहेगी हस्बैंड के बिहेवियर के बारे में, उसके नेचर के बारे में। North West की Kitchen ओके है, पर MahaVastu की रेमेडी के साथ। यहाँ पे बना हुआ खाना डिलीशियस होगा। North North West जो कि हस्बैंड वाइफ के रिलेशनशिप पे इफेक्ट करेगी, उन दोनों की इंटीमेसी अच्छी नहीं रह पाएगी, उनके रिश्ते को, उनके संबंधों को इफेक्ट करेगी। अगर आपकी Kitchen North में होगी तो आपकी सेल्स पे फ़र्क पड़ेगा, आपकी ग्रोथ, आपको अपॉर्चुनिटीज़ पे फ़र्क पड़ेगा। North में बना हुआ खाना बहुत मीठा मीठा होगा। North North East जो कि इम्यूनिटी का जोन है, यहाँ पर अगर Kitchen होगी तो आपकी सेहत पे बुरा प्रभाव पड़ेगा, आपको मेजर हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं और आप हमेशा मेडिसिन्स पे रहेंगे। ये तो हुआ MahaVastu के 16 जोन, किस जोन में Kitchen होने से क्या प्रभाव होता है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपकी Kitchen किसी गलत दिशा में आ रही है, किसी गलत जोन में आ रही है, तो बिना तोड़फोड़ किए उसका उपाय कैसे करें। आपने अक्सर देखा होगा Kitchen में Granite लगा होता है, Granite की स्लैब होती है, वो नहीं होनी चाहिए। ऐसा क्यों? एक मिथ आपने सुना होगा कि Kitchen और Toilet की दीवार कॉमन नहीं हो सकती, हो सकती है या नहीं हो सकती। इन सब के आंसर मैं आपको अपने अगले वीडियो में दूंगी। धन्यवाद।
हर घर होगा MahaVastu.